हलो एवरिमेन और वालकम बैक तो मैं चैनल फ्रीटुरेवल थम्नेल से आप लोगों ने देखे लिया एक और शेंगन का टूरिस्ट विजा अप्रूब हो चुका है बीस दिन के अंतर जर्मनी का यह टूरिस्ट विजा है तो बीस दिन के अंतर यह विजा आ गया है बगार कि कि इंटर्व्यू कॉल के मतलब कोई इंटर्व्यू कॉल इनको नहीं आई पहले क्या हो रहा था कि बहुत लोगों को जो टूरिस्ट विजा डाल रहे थे अपना जर्मनीका तो लोगों को कॉल पर कॉल आती थी और फिलाल अब थोड़ी-थोड़ी लोगों को कुछ मैंने और लोगों से बता किया कुछ लोगों को नहीं भी आ रही है तो इनको भी कोई कॉल नहीं आई उनका टूरिस्ट विजा लग चुका है पहले इनका टूरिस्ट विजा शायद किसी कंट्री का पहले रिस्यूज भी हुआ था तो कुछ महीने पहले तो फिलाल इस बार इनको तूरिस्ट विजा जर्मनी से यानि शेंगन का तूरिस्ट विजा मिल चुका है बीस दिन के अंदर 19 मार्च को बैंगलोर विफस से ये विजा अपलाई किये गया था और दो तिन दिन पहले ही इनको कि आप चैनल को सब्सक्राइब पहलो और वीडियो को अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर जरू कर दिया अगरो प्रोफाइल क्या यह मैं आपको बता देता हूं सिंगल मतलब यह है मतलब मेरिट नहीं है सिंगल है इनका वहां पर जो प्लान था घुमने का जर्म और अप्रल में इनका है गूंने का वहां पर चेयर आश टो नव अपरैल है तो थो प्लान है तो आप तो 22-23 दिन की इनकी जो है इनको वैलिडिटी भी मिलिये वीजे की तो यह कभी भी ट्रेवल कर सकते हैं 8 दिन का इनका स्टे है multiple entry के साथ और यह जो है किसी company में जॉब करते हैं बैंगलोर में सेलरी भी इनकी अच्छी है तो वह भी कुछ फरक पड़ता अगर आप किसी अच्छी company में जॉब कर और आपकी अच्छी सेलरी आ रही हो तो उससे भी फरक पड़ता है बाकि जो है आई टेर इनकी लगबग पांच लाग से नीचे ही थी और कोई कोई टेक्स पेड नहीं थी मतलब बाकि जो इनका जो बैंक बैलेंस था लगबग चार पचासी था एक सेविंग्स अकाउंट में दूसरा इनका एक और करेंट इनका एक और सेलरी वेला अकाउंट था उसमें लगबग डेल पौने दूलाख पर बढ़ा था तो दो अलग अलग अकाउंट लगाए थे क्योंकि एक सेल्डी वेला अकाउंट था जो मैं सबको बोलता हूं अगर आप जॉब करते हो तो सेल्डी वेला अकाउंट आप जरूर लगाओ वो तबी तो लगेगा कि आप प्रूफ होगा उसका प्रूफ आप कर सको कि भाई इसमें मेरी सेल्डी आ रही है क्योंकि उनको तो प्रूफ चाहिए आपके सेल्डी स्लिप भी चाहिए आपकी बैंक की स्टेट्मेंट भी चाहिए जिसमें सेल्डी क्रैडिट हो रही हो तो इनको जो है स तो इसके लाबा इनके सेविंग्स अकॉंट में लगबा यही अमाउंट के अकॉंट में था दोनों अकॉंटों में इसके लाबा कोई FD कोई कुछ नी और कोई दूसरा तीसरा कोई भी फाइनेशल डॉक्मेंट अलग से नहीं लगाया गया था ट्रेवल हिस्ट्री इनकी ठायलेंट और दुबाई की उनाइटेट अरब allowed दूसरा और थाइलेंड की और इन्होंने कोई नौर्स कोरिया भी ट्रेवल किया था इसके लाबा इन्होंने इंहों ने कंग्राचुलेशन्स इनके वीज़ह के लिए शएंगन में मैं आपको दोंकूरी में जलातार लोगों को करने करता हूँ एफ क्रिविशन लैंड तो फिब्वेंड को सिंगल के लिए ठीक है पता कुछ भी नहीं होता, बस यही मैं आप को कहुंगा कि आप जब भी शेंगन-ईख लिए आप ट्रावल करने जारे हो तो आपको पूरा प्लान पता हुना चाहिए, होटल्स के नहीं में पता होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आप कहां का घुमने वाले हो तूरिस्टिक प्लेसे जो होते हैं उसके बारे मैं आपको पता होना चाहिए कि अपने कहां का घुमना चलो आपको ना भी पता हो आपके पास आइडनरी आती है अब उसको देख के याद कर लो information आपको पताजरू होनी चाहिए ताकि कोई भी अगर आपको कॉल आभी जाये तो आप कम से कम प्रिपेर हो पहले से ही प्रिपेर हो हुए होना चाहिए तो यही इनके भी प्रोफाइल थी फिलाल इनको कोई कॉल आई नहीं इंट्रव्यू तो फिलाल इनका वीजा प्रूव हो चुका है और आप भी जो है अगर आप शेंगन में जर्मनी या फ्रांस या स्विजलेंड के लिए अपलाई करना चाते हो तो मेरी इंस्टा आइडिय के नीचे दिविए यहां पर आप मुझे कॉंटक्स कर सकते हूं बाकि फ्रेंड्स इतनी इंफर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और इंफर्मेशन के साथ अब तक के लिए बबाए